पारंपरिक टोपी ओफ हेवी जैकेट में अमिताब ने शेयर की ब्लैक अंड वाइट फोटो बलेवुड के मेगा स्टार अमिताब बच्चन आजकल अपनी फिल्म की शूटिंग में व्यस्थ हैं जी हाँ, वे हाजकल अपनी अपकमिंग फिल्म ब्रहमास्तर की शूटिंग में लगे हुए हैं और वे हिंदिनों आलिया भटक और रनबीर कपूर के साथ मनाली में काम कर रहे थे वहां बिक बी ने जाने के बाद वहां के लोगों की तारीफ की और अब उन्होंने हिमाचल में हुए पारमपरिक स्वागत के लिए सभी को धन्यवाद कहा है जी हाँ, हाल ही में अमिता बच्चन ने अपने विटर पर एक ब्लैक अंड वाइट खुद की तस्वीर शेयर की है आप देख सकते हैं इसमें वह पारमपरिक टोपी और हेवी जैकेट के साथ गौगल लगाए हुए नजर आ रहे हैं और इसी के साथ ही उन्होंने वहां के लोगों को आदर करके हुए हाथ जोड़ा हुए है वहीं अमिता बच्चन ने अपनी इस तस्वीर के साथ कैप्शन देते हुए लिखा उनका पारमपरिक स्वागत के लिए ही माचल प्रदेश के शुबचिंतकों और विशेश रूप से जहां से हम काम कर रहे है मनाली उनको इतने प्यार और क्या के लिए धन्यवाद आप सभी को बता दें कि सकार ने बिगडी को राज्य का मेहमान घोशित कर दिया है और इसी वज़े से जब एक चंडी गर से सडक मार के द्वारा मनाली की ओर निकले तो वेह कई जगों पर रुके इन सभी में बिलासपूर, महंडी, कुलूर शामिल रही वहाँ भी लोगों ने अमिताब बच्चन का पारंपरिक शॉल, टोपी, फूल आदी से जोरदार स्वागत किया और इसी के साथ ही वेग लोग शान्ते मैं तरीके से बिगभी से मिले और उनका समान किया आपको यह भी बता दें कि अभी मनाली में दो दिन शूटिंग हो चलने वाली है लेकिन अमिताब बच्चन वापस मुंबई आ गए है भ्रमास्तिर साल 2020 में रिलीज हो सकती है